तो तकनीक, चूँकि ये तकनीक व्यक्तिपरक यानी सब्जेक्टिव टेक्नोलॉजी है, जिन तकनीकों का आप अभी इस्तेमाल कर रहे हैं वो बाहरी तकनीकें हैं। अब मैं एक सब्जेक्टिव टेक्नोलॉजी के बारे में बात कर रहा हूँ, यह आपके बारे में है। यहाँ आप ही वो सॉफ्टवेयर हैं जिसे आप चलाने की कोशिश कर रहे हैं। मूल रूप से अगर आप खुद को देखें तो फिलहाल आप उस सॉफ्टवेयर के अनुसार काम कर रहे हैं जो आप खुद बन गए हैं। आप कैसे परिवार में पैदा हुए, कैसे माता-पिता, कैसा स्कूल, कैसे दोस्त, कैसा वातावरण, कैसा धर्म, कैसा समाज, इस समय आप वैसे ही व्यक्ति हैं, है ना? तो ये सॉफ्टवेयर आपके अंदर उटपटांग तरीके से हर उस आदमी ने लिखा जिसके आप संपर्क में आए। इसे ट्रेंड प्रोफेशनल ने नहीं लिखा। हर वो इंसान जो आपसे मिला उसने इसमें कुछ डाल दिया। आप जहां भी गए किसी ने आपके सर में कुछ भर दिया। आपके पास कोई चॉइस नहीं थी कि कहां से लें और कहां से न लें। अगर आप कहें मुझे ये इंसान पसंद नहीं है, मुझे इससे कुछ नहीं लेना, तो आप दूसरों के मुकाबले उससे कहीं ज्यादा लेंगे। ये इसी तरह है। तो फिलहाल जिस तरह से आप सोचते हैं, महसूस करते हैं, समझते हैं और अपने जीवन में कोई काम करते हैं, वो आपके सॉफ्टवेयर के अनुसार है, है ना? हाँ, आपको समझना होगा कि आप जिस तरह अपने शरीर को हिलाते हैं वो भी आपके सॉफ्टवेयर के अनुसार है। इसकी पकड़ इतनी गहरी है। अगर कोई ऐसा व्यक्ति जिसे आप अच्छे से जानते हो, आपका करीबी परिचित, वो एक मील दूर चल रहा है, आप उसका चेहरा नहीं देख सकते, लेकिन सिर्फ उसके हिलने के तरीके से आप जानते हैं कि वो ये व्यक्ति है, है ना? क्योंकि उसके शरीर के हिलने का तरीका वो सिर्फ वैसे ही हिलाता है जैसे उसका सॉफ्टवेयर लिखा गया है।
But this software was written unconsciously.
लेकिन ये सॉफ्टवेयर अचेतन अवस्था में लिखा गया था।
Now,
अब अगर हम थोड़ी आज़ादी चाहते हैं, अगर हम थोड़ा रूपांतरण चाहते हैं, तो हमें आपके और आपके सॉफ्टवेयर के बीच थोड़ी दूरी पैदा करनी होगी। अगर आपने गहरी पहचान बना ली है तो आप उसी में खो गए हैं और वही बन गए हैं। अब आपको थोड़ी दूरी पैदा करनी है। आपने बुद्ध शब्द के बारे में सुना है? हम्म? अगर मैं बुद्ध कहता हूं तो शायद आप हमेशा गौतम बुद्ध के बारे में ही सोचते हैं। गौतम अकेले बुद्ध नहीं है, यह उनका नाम नहीं है। वो बुद्ध बन गए थे। ऐसे हजारों बुद्ध हो चुके हैं और आज भी हैं। बुद्ध का अर्थ है, बु का अर्थ है बुद्धि यानी इंटेलेक्ट। ध का अर्थ है दादा, वो जो ऊपर हो। जो अपनी बुद्धि से ऊपर है वो बुद्ध है।
एक बार जब आप अपनी बौद्धिक प्रक्रिया से ऊपर उठ जाते हैं तो आपके जीवन में दुख समाप्त हो जाते हैं, क्योंकि सारे दुख आपके लॉजिकल माइंड में पैदा होते हैं। जब आप अपनी बुद्धि में फंसे होते हैं तो आप लगातार दुखी रहने वाले इंसान होते हैं। आपको जहाँ भी डाला जाए, आप खुद ही दुख पैदा करने का तरीका ढूंढ लेते हैं। आपके डर, चिंताएँ, टेंशन, स्ट्रेस। देखिए जरा, लोग किसी भी चीज को लेकर दुखी हो सकते हैं। हाँ, है कि नहीं? लोग दुनिया में किसी भी चीज को लेकर दुखी हो सकते हैं। देखिए जरा, अगर आप पढ़े लिखे नहीं हैं तो उसका दुख, अगर पढ़ लिख लें तो दुख, अगर आपको नौकरी नहीं मिलती तो दुख, अगर नौकरी मिल जाए तो दुख, अगर आपकी शादी नहीं हुई तो दुख, शादी हो जाए तो दुख, अगर बच्चे ना हो तो दुख, बच्चे हो जाए तो दुख, है ना? लोग दुखी हो सकते हैं लगभग हर चीज के कारण। बुद्धि का यही स्वभाव है। जब आप बुद्धि में फंसे होते हैं तो जीवन ऐसा ही होता है। अगर आप बुद्धि से नीचे हैं तो आपको इतना दुख नहीं होगा। जानवरों को उतना दुख नहीं होता जितना आपको होता है। अगर बाहरी चीजों की व्यवस्था हो जाए तो वो ठीक ठाक रहते हैं, उन्हें उतना दुख नहीं होता जितना इंसान महसूस करते हैं, है ना? तो अगर आप बुद्धि से नीचे आ जाएँ तो आप ज्यादा दुखी नहीं होंगे। जैसा कि आपने सवाल किया, अगर आप बुद्धि से ऊपर हैं तो आप बुद्ध हैं, अगर आप बुद्धि से नीचे हैं तो शायद हम आपको buddhu कह सकते हैं। अगर आप बुद्धि में फंसे हैं तो लगातार दुख। तो दुखों से बचने के लिए लोग बुद्धि से नीचे जाने के कई तरीके ईजाद कर रहे हैं। बहुत ज्यादा खाना, शराब, शारीरिक सुखों में बहुत ज्यादा समय बिताना, ये सभी वो तरीके हैं जिनसे आप अपनी बुद्धि की यातना से कुछ देर बचने की कोशिश कर रहे हैं। आप शराब पीते हैं और कुछ घंटों के लिए आप अच्छा महसूस करते हैं, पर फिर जीवन अधिक जोर शोर के साथ आपको दबोच लेता है। यह आपको जाने नहीं देगा। अब यह जीव जो बुद्धि से नीचे था, किसी तरह बुद्धि तक पहुँच गया है। इससे बाहर निकलने का एक ही रास्ता है, बुद्धि से परे अपना विकास करना। तो योग का मूल सिद्धांत और तकनीक यही है कि इससे परे कैसे जाएँ। तो इसे अभी कैसे करें? भीतरी तकनीकों को ऐसे वातावरण में नहीं सीखा जा सकता जहाँ कमिटमेंट न हो। आपको एक कमिटमेंट से भरे फोकस्ड वातावरण की जरूरत होगी, वरना ये आपकी पकड़ में नहीं आएगा। ये कोई शिक्षा नहीं है, ये एक साधन है। किसी साधन के इस्तेमाल से पहले आपको एक खास स्थिति में होना चाहिए। आप में एक स्तर का कमिटमेंट होना चाहिए, एक स्तर की ग्रहणशीलता होनी चाहिए, वरना यह काम नहीं करेगा। क्योंकि देखिए, अगर आप एक केमिस्ट्री लैब में जाते हैं, आप दो केमिकल्स लेते हैं, अगर आप उन्हें मिलाते हैं तो कुछ होता है।
लेकिन अगर आप उन्हें मिलाने के लिए तैयार नहीं हैं, अगर आप यहाँ बैठकर बस सोचते रहेंगे कि इससे क्या होगा, उससे क्या होगा, आप बस सभी गलत निष्कर्षों पर पहुँचेंगे। जब तक आप मिलाते नहीं, हो सकता है ये आपके चेहरे पर फट जाए, लेकिन जब तक आप मिलाते नहीं, आपको इसके बारे में पता नहीं चलेगा। लेकिन अब आप ही केमिकल हैं, आप ही केमिस्ट हैं और आप ही एक्सपेरिमेंट हैं, सब कुछ आप हैं। अब आपको एक अलग तरह की लेबोरेटरी की जरूरत है, वरना यह काम नहीं करेगा। अगर यह बाहरी होता तो हम सिर्फ एक किताब लिखकर आपको दे सकते थे, लेकिन चूँकि ये भीतरी है, हमें आपको स्टेप बाय स्टेप ले जाना होगा, क्योंकि ये बोध और अनुभव का एक पूरी तरह से अलग आयाम है। लेकिन क्या ये मेरे लिए संभव है? ये हर इंसान के लिए संभव है। अंदरूनी तौर पर हम सभी समान रूप से सक्षम हैं। हम अलग-अलग तरीकों से सक्षम नहीं हैं। हम सभी में खुश होने की क्षमता है, है ना? हाँ? अगर आप एक पल के लिए भी खुश रहे हैं, यानी आप में खुश होने की क्षमता है, है ना? बात सिर्फ यह है कि आप वहाँ टिक नहीं पाते। यही असली मुद्दा है। इस ग्रह पर ऐसा कोई इंसान नहीं है जो कभी भी खुश नहीं रहा। हर इंसान कभी ना कभी खुश रहा है, यानी कि उसके पास खुश होने की क्षमता है, बस वो वहाँ टिक नहीं पाता। इसलिए उसे इस टेक्नोलॉजी की जरूरत है कि वो अपने भीतर के माहौल को कैसे बरकरार रख सके। ये संभव है।